जन्म कुंडली में कैसे बनता है विधुर योग? जी हाँ, इसी विषय पर आज हम इस वीडियो में आपके साथ वार्ता करेंगे ऑडियो के साथ। सभी मित्रों को, दर्शकों को मेरा नमस्कार। प्रिय दर्शकों, कहते हैं हमने जो बोया है हम काटेंगे, कोई और नहीं काटेगा उसे। जाने और अनजाने में हमसे हुए पाप और पुण्य हमेशा बीज की तरह व्यापक रहते हैं और कर्म रूपी जल मिलते ही उनमें अंकुर निकल आता है और तब हमें वह खेती स्वयं को काटनी पड़ती है। विधुर योग भी इस तरह से एक ऐसा योग है कि यदि हम अपने घर में अपनी गृहिणी को सम्मान नहीं दिए होंगे पिछले जन्म में अथवा सुख नहीं दिए होंगे तो बीच मार्ग में ही जीवन साथी साथ छोड़ करके चला जाता है। कौन से ऐसे ग्रह होते हैं जब जीवन साथी साथ छोड़ करके चला जाता है? पुरुषों की कुंडली में वह ग्रह कैसे बनते हैं? तो विधुर योग का एक हम क्रम लेते हैं। कन्या लग्न में यदि सूर्य या फिर मीन लग्न में शनि हो तो ऐसे पुरुष की कुंडली में से स्त्री का नाश हो जाता है। नंबर दो, षष्ठ स्थान में मंगल यानी छठे स्थान में मंगल, सातवें घर में राहु और आठवें घर में शनि यदि बैठे हों तो जीवन में पत्नी का मरण पहले हो जाता है। नंबर तीन, शुक्र अगर वर्गोत्तमी या सप्तम स्थान में हो और सप्तमेश पांचवें घर में बैठा हो तो पत्नी हंता योग बनता है। नंबर चार, द्वितीय और सप्तम स्थान में पाप ग्रह होने से भी स्त्री से वियोग हो जाता है। यदि कन्या लग्न हो तो होता है और कन्या लग्न में सूर्य बैठे हों या फिर सातवें घर में मीन में सूर्य बैठे हों तो भी विधुर योग बनता है। धनेश और सप्तमेश का, यानी कि धनेश और सप्तमेश का छठे, आठवें, बारहवें स्थानों में होना स्त्री नाशक योग बनाता है।
शुक्र से चौथे और आठवें स्थान में अगर पाप ग्रह बैठे हैं तो जातक की स्त्री अग्नि से जल करके मृत्यु को प्राप्त करती है। सातवें स्थान में गुरु हो या फिर पाप ग्रह शुक्र होने पर स्त्री का जो है मरण जातक से पहले होता है। फिर से बताता हूं, सातवें स्थान में गुरु या फिर पाप ग्रह शुक्र यदि पाप ग्रह है तो ऐसी अवस्था में स्त्री का मरण पहले होता है। सातवें भाव में बलहीन पाप ग्रह हो तो उनको कोई सौम्य ग्रह भी ना देखता हो तो उससे पत्नी का एन केन प्रकार से वियोग हो ही जाता है। शुक्र तीसरे, छठे यानी कि मिथुन, कन्या, धनु, मीन राशियों में अगर शुक्र हो और सप्तम ग्रह पाप ग्रहों से युक्त या दृष्ट हो तो स्त्री मरण अवश्यंभावी हो जाता है। पंचमेश सातवें भाव में हो और सप्तमी में पाप ग्रह बैठे हो तो भी विधुर योग बनता है। नीचस्थ या अस्तंगत सप्तमेश भी विधुर कारक योग बनाता है। तो कन्या की कुंडली में अगर द्वितीय और अष्टम स्थान में सौम्य ग्रह हो तो पति के लिए विधुरता का योग बनाता है। ठीक है। अब एक ऐसा योग जिस योग में स्त्री फांसी लगा करके मरती है, यदि शुक्र पाप ग्रहों के मध्यवर्ती हो, यानी कि पाप ग्रह कौन से हैं भाई? शुक्र, शुक्र तो सौम्य हो गया, शनि, राहु, केतु ये पाप ग्रह हैं। तो शुक्र अगर पाप ग्रहों के बीच में बैठा हो और शुभ ग्रह से ना देखा जा रहा हो, शुक्र कोई भी शुभ ग्रह ना देखता हो, तो ऐसी स्त्री, ऐसे आदमी की स्त्री फांसी लगा करके मरती है।
सप्तम भावस्थ राहु पर दो पाप ग्रह बैठे हों या दो पाप ग्रहों की दृष्टि हो, सातवें घर में राहु हो और उस पर शनि भी देख रहा हो, केतु भी देख रहा हो, तो भी विधुर योग बन जाता है। ये योग किसी भी पुरुष की कुंडली में ना हो तो बहुत अच्छा है, परंतु कुंडली जन्म से पहले ही तैयार कर ली जाती है, जन्म बाद में होता है। इसीलिए पहले बना प्रारब्ध, पीछे बना शरीर। प्रारब्ध पहले तैयार हो जाता है और शरीर बाद में बनता है। तो बस इस विषय को आप सबके सामने रखने का प्रयोजन इतना ही है कि यदि आपके जन्म कुंडली में ऐसे योग है तो अवश्य ही अपनी पत्नी का आदर करें और अपने पत्नी की आयु बढ़ाने के लिए बढ़िया शुद्ध बुद्ध उपचार करके सुखी स्वयं भी हो जाए और परिवार को सुखी रखे। इसी के साथ आपसे लेता हूँ विदा। नमस्कार।